नमस्कार दोस्तों, all TET taiyari channel में आप सभी साथियों का फिर से एक बार स्वागत है। साथियों, आप सभी को शिक्षा विभाग से यदि कोई भी महत्वपूर्ण अपडेट हमें प्राप्त होती है तो आप सभी के बीच में लाने की पूरी कोशिश करता हूं। ये बात आप सभी ने देखा होगा KK पाठक कि राज्य भर के सभी DO व DPO के साथ शिक्षकों के वेतन सहित कई मुद्दे पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग द्वारा बैठक अभी-अभी खत्म हुई है। KK पाठक जी लगातार आप सभी जानते हैं कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बिहार के तमाम DO और DPO के साथ उनकी जो है वार्ता होती है कि भाई शिक्षा विभाग में आगे क्या करना है। तो वेतन को लेकर के अभी अभी KK पाठक जी की मीटिंग हुई है, बैठक हुई है, उसमें KK पाठक जी ने जो दिशा निर्देश दिया है वो आप सभी के सामने में है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK पाठक शिक्षकों के वेतन को लेकर के सभी जिलों के जिला शिक्षा पदाधिकारी और कार्यक्रम पदाधिकारी के साथ किए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के साथ ही एक तारीख से लेकर के पांच तारीख तक किसी भी हालात में वेतन देने को कहा है। निर्देशित किया गया है कि संदर्भ में, यानी कि वेतन के संदर्भ में पहले ही सभी तरह की तैयारी पूरी कर ले। KK पाठक जी ने एक शब्द में कह दिया है कि भाई वेतन की जो भी तैयारी है वो पहले से ही आप लोग पूरी करके रख लीजिए, क्योंकि वेतन जो है शिक्षकों का ससमय देना है, समय पर विभाग को भेज दिया जाए और इस तरह शिक्षा विभाग समय पर वेतन देने के मैकेनिज्म बना रहा है। जिला से लेकर के विभाग स्तर पर इसकी तैयारी की जा रही है। KK पाठक ने स्पष्ट रूप से शिक्षा विभाग के अधिकारियों को कहा है कि प्रत्येक महीना के 20 तारीख से शिक्षकों के वेतन भुगतान की प्रक्रिया स्वीकृत कर दी जाए। शिक्षकों के वेतन की मांग 20 तारीख को राज्य मुख्यालय भेज दिया जाए। साथ ही सभी प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी से शिक्षकों के वेतन भी पत्र को हर हाल में 25 तारीख तक अपने जिला में मंगवा लिया जाए और 29 से 30 तारीख तक सभी शिक्षकों के वेतन हेतु एडवाइस जो है वो बैंक में जमा कर दिया जाए, ताकि हर महीना के पहले तारीख को ही शिक्षकों का वेतन आसानी से उनके खाता में पहुंच जाए। आप सभी जानते हैं कि KK पाठक जी ने bpsc से जो हमारे शिक्षक साथी बहाल हुए थे उनका एकदम एक तारीख बोला था तो एक तारीख को वेतन दे दिया था। उसी रूल को आगे भी बनाए रखने के लिए KK पाठक जी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से अड़तीसों जिला के DPO और DO को यह आदेश दिया है कि भाई वेतन कहीं से भी लंबित नहीं होनी चाहिए, इसकी प्रक्रिया आप लोग लगातार पूरी कीजिए। यानी कि 20 से 25 तक अब्सेंटी और 25 से 30 तक जो भी है बैंक में जो देना है सब दे दा करके और सब वेतन जो है कंप्लीट करके एक तारीख को शिक्षकों के खाता में भेज दीजिए। तो वेतन को लेकर के ये बड़ी अपडेट शिक्षा विभाग से। आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, जिससे बिहार के तमाम साढ़े छः लाख शिक्षक जो है वो लाभान्वित हों। अभी के लिए इतना ही। यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन की बटन जरूर दबा लीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। सधन्यवाद साथियों।